नमस्ते आप सभी को, मैं हूँ Jyoti another girl. Thank you so much for stopping by. और आज के video में मैं शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा प्रोडक्ट जिसका जब तक जब मैंने लॉन्च के बारे में सुना था ना, मैं तब से ही बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। और मैं बात कर रही हूँ formula rx के हाइड्रा शील्ड का। ये formula rx का न्यूली लॉन्च sunscreen है जो अभी कुछ दिनों पहले, मुझे लगता है कि जब तक ये video जाएगा इसको एक वीक तक ही हुआ रहेगा लॉन्च हुए रहे, क्योंकि जिस दिन ये लॉन्च हुआ था मैंने उसी समय एक घंटे के अंदर कह लीजिए इसको परचेज कर लिया था। I am really excited to share my review with you all. तो चलिए फटाफट से review स्टार्ट करते हैं। जिन्हें formula rx के बारे में नहीं पता है, शॉर्ट में बता दूं कि ये एक इंडियन skincare ब्रांड है and they don't have a lot of product. I think छः सात प्रोडक्ट है उनके पास, बट सारे ही सारे प्रोडक्ट्स बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, बिल्कुल टॉप नॉच क्वालिटी है, क्योंकि मैंने उनके most of the product use की है खुद से परचेज करके, कभी भी कोई मतलब ऐसा कोलैबोरेशन वगैरह नहीं किया है। कोलैबोरेशन भी करती हूँ तो रिव्यूज मेरे खुद के ही होते हैं, but just so you know कि I am not biased towards this brand किसी भी तरीके से। सारे प्रोडक्ट्स हमेशा मैंने खुद से परचेज किए हैं। इनका जो रेटिनॉल कॉम्प्लेक्स है वो बहुत ही अच्छा है, बिगनर्स के लिए इनके मॉइस्चराइजर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, स्पेशली अगर स्किन का बैरियर डैमेज वगैरह है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो जब मैंने सुना कि ये उनकी sunscreen लॉन्च हो रही है तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, बिकॉज I knew कि इनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं दे आर क्वालिटी प्रोडक्ट्स। और बस इसको यूज़ करते करते कह लीजिए कि मुझे चार पाँच दिन ही हुए हैं, बट मतलब I could not contain my excitement और मैं बैठ गई आज ये video शूट करने review वाला। तो सबसे पहले मैं आपको इस sunscreen की प्राइस बताऊं तो ये सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ की आती है, जिसमें फिफ्टी ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट मिल जाते हैं। एंड I know कि ये अफोर्डेबल नहीं है, इनफैक्ट इनकी कोई भी प्रोडक्ट अफोर्डेबल नहीं कह सकते, सारे के सारे फाइव हंड्रेड के ऊपर ही हैं। बट अभी क्योंकि मैंने इंट्रोडक्ट मतलब जब जिस दिन ये लॉन्च हुआ था तो उसी समय खरीदा था, तो कुछ इंट्रोडक्टरी ऑफर चल रहा था जिसमें मुझे कुछ पाँच या दस परसेंट का डिस्काउंट मिल गया था। आई एम नॉट श्योर जिस प्राइस में मुझे मिला था, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगी। इनफैक्ट मैंने जब इसको ऑर्डर किया था तो मैंने मेरे कम्युनिटी सेक्शन में पोस्ट भी डाला था, मैं यहाँ कहीं मेंशन करूंगी, आप देखिएगा तो आप एग्जैक्ट प्राइस वहाँ पे चेक कर पाओगे। और वैसे भी इनकी वेबसाइट पे आए दिन मतलब फाइव परसेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट भी चलता रहता है, तो आप चेक कर सकते हो। अगर आप मतलब इतने में नहीं लेना चाहते तो आप डिस्काउंट का वेट कर सकते हो। पैकेजिंग की बात करूँ तो जो आउटर बॉक्स है वो इस तरीके का व्हाइट कलर का है, जहाँ पे सारी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन मेंशन करी हुई है। और जो एक्चुअल sunscreen है वो आती है इस तरीके के ब्राउन कलर के ट्यूब में। और बस ये कैप खोलो तो आप अपना प्रोडक्ट डिस्पेंस कर सकते हो। बहुत ही sleek and travel friendly packaging लगी मुझे। और जो आप देख रहे हो इसका ये नोजल, इससे एक बार बहुत ज्यादा प्रोडक्ट डिस्पेंस भी नहीं होता है। तो ये जो sunscreen है इसमें S P fifty and P A four times plus rating है। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम sunscreen है, U V A and U V B rays के साथ साथ ये I R protection plus free radical protection भी प्रोवाइड करता है। ये एक हाइब्रिड sunscreen है, फ्रेग्रेंस फ्री है, ऑयल फ्री है, एंड नॉन कमीडोजेनिक है, मतलब कि आपके पोर्स को क्लॉग नहीं करेगा, क्लॉग्ड पोर्स की वजह से जो एक्ने पिंपल्स आते हैं वो नहीं आएंगे। और ब्रांड ने स्पेसिफिकली मेंशन किया है कि ये sunscreen acne prone and fungal acne prone skin के लिए भी सूटेबल है। इंग्रेडिएंट्स की बात करूं तो क्योंकि एक हाइब्रिड sunscreen है तो इसमें chemical as well as physical sunscreen filters का यूज करा गया है। साथ ही साथ में इसमें यूज करा गया स्टेबलाइज vitamin c का। Stabilise vitamin C high protection provide करता है, साथ ही साथ में ये मतलब हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है आपके फ्री रेडिकल डैमेज से एंड पोल्यूशन से। उसके अलावा स्टेबलाइज vitamin c है तो स्किन में ये डीपली पेनिट्रेट करता है and stabilise vitamin C sensitive skin वालों के लिए भी सूटेबल होता है। उसके अलावा इसमें यूज करा गया hyaluronic acid and vitamin B five का, जो स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करेंगे एंड साथ ही साथ में peptides का, जो स्किन को प्लम्प बना के रखेंगे। चलिए फटाफट से मैं दिखा देती हूँ आपको इसका टेक्सचर एंड फेस पे अप्लाई करने पे sunscreen कैसी दिखती है। तो कुछ इस तरीके का वाटर जेल बेस्ड sunscreen है, as you can see, and I am not exaggerating at all. अगर मैं ये कहूँ कि this sunscreen glides like butter and blends like water, as you can see within seconds ये sunscreen ब्लेंड हो गई है, कोई भी वाइट कास्ट नहीं। और आप देख रहे हैं मैं कितने आराम से इसको ब्लेंड कर रही हूँ, बिल्कुल भी प्रेशर नहीं लगा रही हूँ। विद इन सेकेंड्स मेरे स्किन में ब्लेंड हो गई है और साथ में साथ कोई वाइट कास्ट नहीं है। फिनिश की बात करूँ तो स्किन पे लगाने के बाद एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी नेचुरल फिनिश में सेटल होती है, ना ही एक्सट्रीमली ड्यूई फिनिश में सेटल होती है और ना ही मैट फिनिश में। It is somewhere in between, जिसे हर स्किन टाइप वाले आराम से इंजॉय करेंगे। तो ये sunscreen completely non greasy, non sticky है। आपने देखा ही ये कितनी ज़्यादा लाइट वेट है। इसको अप्लाई करने के बाद स्किन बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं होती। In fact what's better time sunscreen को टेस्ट करने का, 50 डिग्रीज चल रहा है टेम्परेचर, अभी इतनी ज़्यादा गर्मी है, लेकिन इसको लगाने से स्किन पे बहुत सारी sunscreen होती है, लगाते ही पसीना आने लगता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। sunscreen की वजह से स्किन पे बिल्कुल भी पसीना नहीं आता है, ना ही स्किन हैवी लगता है। अब ऑब्वियसली यार आप इतनी ज़्यादा गर्मी है, अगर बिना फैन वगैरह के हो, कूलर वगैरह के, तो वो पसीना आएगा ही, वो गर्मी की वजह से आता है। sunscreen की वजह से पसीना बिल्कुल भी स्किन पे नहीं आता है, स्किन बिल्कुल भी डल नहीं लगती। बहुत लोगों की ये कंप्लेन भी होती है कि sunscreen लगाना तो हमारी स्किन डल हो जाती है, बट ये sunscreen को लगाने से मुझे मेरी स्किन बिल्कुल भी डल नहीं लगी। एंड क्योंकि I have acne prone skin, तो मेरा सबसे बड़ा डर जो होता है किसी भी नए प्रोडक्ट को जब मैं लगाती हूँ कि मुझे पिंपल्स ना निकल आए, लेकिन इस sunscreen की वजह से बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ, मुझे कोई भी नए एक्ने पिंपल्स नहीं निकले। यहाँ पे मैं कई video में इसकी SPF रिपोर्ट भी शेयर कर रही हूँ, आप video को पॉज करके चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ में आप इनकी वेबसाइट पे भी जाके SPF रिपोर्ट को आराम से चेक कर सकते हैं। सो I think कि इस sunscreen को हर स्किन टाइप वाले आराम से यूज कर सकते हैं, चाहे आपकी स्किन ड्राई साइड में है या फिर आपकी स्किन ऑयली साइड में है, normal combination, acne pimple prone, sensitive, कोई भी स्किन टाइप है आप इसको आराम से यूज कर सकते हो। They have nailed the formulation, beautiful sunscreen बनाई है formula rx ने।
And for me it is one of the best sunscreen in Indian market right now. So yeah ये था मेरा review formula are x के न्यूली लॉन्च्ड हाइड्रा शील्ड के लिए। अगर आपने इसको ऑर्डर किया है, यूज़ कर रहे हैं, तो आपका कैसा एक्सपीरियंस है ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। और अब नेक्स्ट मैं किस प्रोडक्ट का या फिर किस sunscreen का review करूं ये भी बताइएगा। आज के video के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, टेक केयर और नमस्ते।